रोज़ रोज़ नाश्ते में नया क्या बनाऊँ, कुछ समझ ही नहीं आता। तो आज मैं एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे बनाना भी आसान है और खाने में भी काफ़ी टेस्टी होता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी कच्चे चावल को रात में भिगो दिया था। इसे हम मिक्सी जार में डाल लेंगे। अब साथ ही मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ दही और दो टेबल स्पून के करीब मोटी वाली सूजी। अब इसे महीन पीस लेंगे और मैंने यहाँ पर पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। अब इसे पीसने के बाद एक बाउल में निकाल लेंगे। अब एक मिनट तक इसे हमें फेंटना है और 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है। अब 10 मिनट के बाद इसमें मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ जीरा, नमक, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, धनिया पत्ती और एक टेबल स्पून के करीब तेल। अब इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आधा सैशे मैंने यहाँ पर इनो का यूज किया है। अब इनो डालने के बाद इसे लगातार एक ही डायरेक्शन में मिक्स करते रहना है। तो आप देख सकते हैं हमारा बैटर रेडी है। अब इसे मैं इडली के सांचे में डाल दूंगी। आप चाहे तो एक प्लेट में भी निकाल सकते हैं। अब मैं यहाँ ऊपर से मैगी मसाला डाल रही हूँ, जिससे ये ना थोड़ा चटपटा टेस्ट आता है। अब हमें इसे 8 से 10 मिनट तक स्टीम करना है, वो भी मीडियम फ्लेम पे। अब 10 मिनट के बाद इसे निकाल लेंगे और ठंडा होने के बाद इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप देख सकते हो दिखने में भी काफ़ी यम्मी लग रहा है। देखिए ये बहुत ही स्पॉन्जी और सॉफ्ट बना है। अब इसे धनिए से गार्निशिंग कर देंगे ना तो तैयार हो जाएगा ये झटपट बनने वाला नाश्ता। तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिए और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।